हेलो एवरिवन, गोड इवनिंग, कैसे हैं आप सभी लोग, उमीद आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार और आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने एकदम स्टार्ट हो रहा है, आप लोगों के लिए नोन टेकनिकल, जिसमें पहली क्लास मैट किया है, पहले दो बेसिक-बेसिक सी थी, लेकिन आज ये फस्ट लेक्चर है एक तरीके से आप लोगा का, लेकिन जो पहले मैं पढ़ा चुका हूँ, वो भी आपको आना तो आज पहला जो टॉपिक हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, वो है हमारा रेश्यो और परपोर्ट्शन, नुमेरिकल एबिलिटी हमारा सब्जेक्ट है, और किस एक्जाम की हम लोग प्रिप्रेशन कर रहे हैं, एरपोर्ट अथोर्टी ओफ इंडिया, एर ट्रैफिक कंट्र जरूर करें, शेयर करें, जादा से जादा जितना अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं, और सब्सक्राइब भी करें, जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, किलिए रहे हैं, चलिए स्टुएंट्स, नूट टेकनिकल आपको बिल्कुल फ्री दे रहें और आपको जब टेकनिकल हम आपसे टेकनिकल पेड़ किया है हम लोगोंने टेकनिकल का हम ज़रूर पैसा ले रहें जिसमें फिजीक्स, अविएशन इंडस्ट्री, मैथ, इंचिनिरिंग मैथमैटिक्स और बिजनिस मेनेज यह आप लोगों को कराया जाएगा ठीक है जी चलिए और इसका जो फीस हम लोगों ने रखे वो 2500 रखे बहुत ही जैन्विन सी फीस है बिल्कुल भी ज्यादा फीस नहीं है उमीद है आप लोग यह बैच जरूर जोइन करेंगे student अब काफी student की ये query थी कि जो लख से बैच है वो हिंदी में रहेगा या इंगलिस में रहेगा या कैसे रहेगा तो बड़ा confusion था जो content है मैं पहली आपको बता देता हूँ जो content है वो आपका English में ही रहेगा लेकिन जब बात explanation किया आएगी तो जैसे मैं आपको explain कर रहा हूँ जैसे मैं आपको YouTube पे lecture ले रहा हूँ इस तरीके से हापको पढ़ाया जाएगा लेकिन content English में ही रहेगा यह मैं पहले बता देता हूँ explanation अलगल होगा English में अलग explanation होगा हिंदी में अलग तो आपके लिए double यहाँ पे हम लोग मैनत कर रहे हैं तो आप लोग please इस batch को join करे और कुल मिला के अपना मतलब यह जो 2020 के जाते जाते कुछ तो अच्छी ख़बर मिलने चाहिए कि आप पूरी मेहनत करें और sure हो जाए कि हाँ वही है 2021 में हमें जो मिल जाएगी चीक है start करते है students बाते बहुत हो गई तो चलिए start करते है ratio and proportion student यह ratio and proportion बहुत ही जाद important topic है सबसे पहले तो मैं यह बता देता हूँ आपको क्योंकि मैंने आपको बताया था introduction class में कि ratio सिर्फ एक topic नहीं है ratio एक concept है जो कि सभी topic में use होता है कोई भी topic आप उठा लीजिए हर एक topic में यह concept use होने है जो कि हम लोग ratio में सीखेंगे इस्ट्वेंट जैसे कि आप लोगों ने देखा कि आज मैं बहुत जादा नहीं पढ़ाऊंगा ratio का basics बताऊंगा ratio होता है क्या यह बताने वाला हूँ फिर ratio को merge कैसे करते हैं सबसे main आपको यह आना चाहिए merger यह मैं बताने वाला हूँ बहुत मज़ा आने वाला है merger में और अलग-अलग तरह की चीज़े पूछने वाला हूँ जो कि आपने मतलब अभी तक ratio अगर किसी ने पढ़ा भी होगा तो यहां पे वह थोड़ा confuse हो जाएगा देखना आप बहुत मज़दार मज़ा आने वाला है कुल मिला के तो इस्ट्वेंट सबसे पहले मैं आपको यह बता देता हूँ कि जो ratio है ठीक है इसका sign होता है यह दो बिंदू इस तरीके से दो point अब मेरे से यह नहीं पूछना कि सर ऐसा क्यों होता है यही sign क्यों है यह बनाने वाले ने बना दिया और उससे मेरी कोई बातचीत हुई नहीं ठीक है मैं पूछता वरिना क्यों है ऐसा किया है तो चलिए स्ट्वेंट सबसे पहले देखते हैं कि भईया ratio की definition क्या है आप मुझे बताईए ratio होता क्या है बहुत से लोग अलग-अलग definition देते हैं बहुत से लोग कहते हैं कि least form of fraction मैं बहुत ज़्यादा यहाँ पर देखो direct चीज़े बताने वालह हूँ बहुत घुमाँंगा नहीं ठीक है कि मैं इधर उधर से घुमा आके लऊँगा क्योंकि time में बहुत ज़्यादा है नहीं हमारे पास और हमने बहुत कुछ खतम करना है, बहुत कुछ पढ़ना है तो इसलिए जो exam के point of view से important होगा, वो पढ़ेंगा हम लोग तो least form of fraction भी क्या कहलाती है ratio ही कहलाती है यह least form of fraction क्या है यह भी मैं बताऊंगा यह simplest form of fraction लेकिन strengths यह तो वो चीज़े हैं जो आप सभी ने पढ़ी भी होगी लेकिन पढ़ा क्या नहीं होगा strengths एक नई definition मैं आपको बता रहा हूँ यह नहीं होती है बुक में ratio कुछ नहीं है, ratio एक equation है ratio is nothing but an equation ratio एक equation है जहाँ पे variable आप पूछेंगे variable क्या होता है मैं बताऊंगा जहाँ पे variable minus equation अगर मैं करूँ variable minus equation अगर मैं करूँ तो equals to हमेशा 1 आना चाहिए strengths जब आप और ज़्यादा चाहेंगे मतलब या तो cat level पे जाएंगे या SSC की तेयारी करेंगे मतलब आप एक बात देखें ये क्या है ये point क्या है ये आप कहेंगे ये तो हमने पढ़ा ही नहीं भाई ये क्या point बता रहे हो आप एक बास सुनो अगर मैं कहूं कि x upon y equals to आपका 2y3 है मान लीजे मैंने ये आपसे कह दिया तो देखो इसे मैं क्या लिख सकता हूँ x upon y equals to 2y3 का मतलब है कि x ratio y equals to 2y3 2 ratio 3 आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं पता है आपको इसे ऐसे भी लिख सकते हैं ठीक है लेकिन अगर मैं हाँ पे एक बात बता हूँ आपको कि भईया इसकी multiply हाँ पे करो इसकी multiply हाँ पे करो तो आपका आएगा 3x equals to 2y अगला step और ले लेता हूँ मैं तो यह आजाएगा 3x minus 2y equals to 0 तो इसे वेंस यह क्या होती है यह एक linear equation ही तो है एक equation है यह आप लोगों के पास यह equation कितनी है यहाँ पे 1 अगर मैं equation की बात करूँ तो equation कितनी है 1 अगर मैं variable की बात करूँ तो variable कितने है 2 कौन-कौन से variable है 1x और 1y very good तो 2 variable अगर मैं variable minus equation करता हूँ तो 1 आ रहा है यह नहीं आ रहा है मतलब variable हमेशा एक जादा है equation से तो वो condition ratio कहलाएगी कि नहीं तो ratio नहीं हो जाता है एलजबरा हो जाता है पता नहीं होता बहुत लोको को मैं बता रहो हूँ आपको आप पूछ ले ना कभी किसी से की ratio के equation होती है कहेंगे पागल है ratio equation थोड़ए होती है लेकिन ratio एक equation होती है जहाँ पे variable हमेशा चाहिक ज़्यादा होता है किसे equation से, very good, अब स्ट्वेंट्स, ये तो मैं बताऊंगा भी आपको, ये तो आप अब याद रखो, ये पताऊना चाहिए, ये दिखता है आप लोगों को, कहीं न गई पेपर में, इसकी बाद मैं थोड़ी देर में करूँगा, अब स्ट्वेंट मैं आजाता हूँ कि जो मैं बता रहूँ आपको, कि भाया, ratio fraction भी होता है, क्या बता है, least form of fraction, ratio क्या होता है, least form of fraction, मतलब माली जे x by y आपका दिखा गया है 12 by 18, लेकिन ये least form में नहीं है, वैसे ये गलत नहीं है, 12 by 18 भी हो सकता है, ये गलत नहीं है, लेकिन हम इसे simplify कर ले सकते है, 6 से कट करेंगे, तो कितना आजाएगा, 2 by 3 आजाएगा, तो ये है, बास समझ में आती है, या हम ये कह सकते है, एक बास सुनो, ratio relation दिखाता है, क्या बढ़िया definition बता रहूँ, ratio relation दिखाता है, between two or more, two or more, similar terms, two or more, similar terms, यहाँ पर मैं ये similar word यूज़ कर रहा हूँ, similar terms ये similar terms क्या है, relation between two or more, similar terms, ठीक है, in minimum form, दो से ज़्यादा similar terms का minimum form में relation क्या कहलाता है, ratio, अब आपके दिमाग से ये बात निकल गई, ये आपको पता ही नहीं चला किया, मैंने क्या बता दिया, लेकिन एक बास सुनो, या पर एक example सुनो, एक बात बताओ, मैं कहता हूँ, एक पास 50 रुपीज है, अब अगर ये गेम समझ गए, तो मज़ा आ जाएगा, एक बंदा B है, B के पास 20 डॉलर है, 20 डॉलर है, मैंने का इन दोनों के बीच में relation बताओ, minimum form में क्या होगा, relation कौन सी form में, minimum form में, तो क्या बता पाएंगे, क्या, अगर कोई नहीं पढ़ा है, त भी relation निकालता है, जब unit same होती है, इसलिए मैंने का similar terms में, तो अगर, तो इसका मतलब यहाँ पे answer हो जाएगा, CND can't be determined, क्योंकि यहाँ पे unit same नहीं थी, लेकिन, अब यहाँ पे समझना, बहुत मज़ेदार चीज बता रहा हूँ, कि एक बंदा A है, जिसके पास 50 अगर इन दोनों के बीच में relation निकालना हुआ, और कौन सी फोर्म में, लीस्ट फोर्म में अगर ratio निकालना हुआ, तो हम ratio का साहरा लेंगे, किसका साहरा लेंगे, ratio की help लेंगे, तो हम लोग लिख देंगे, आपे ध्यान से देखना, हम लेंगे भाईया, A upon B, यही तो ratio है, equals to 50 by 30, अब 10 से उपर नीचे cut हो जाएगा, 10 क्या है एक तरीके से, पता क्या होता है, 10 है इनका highest common factor, जब हम इनसे highest common factor छेन लेते हैं, तब ratio बसता है, यह भी बताऊंगा, बहुत कमाल की चीज़े ratio में, सब छीपा हुआ, LCM, SCF, time and work, सब कुछ यहां मिलेगा आपको देखन तो यह कितना हुआ, 5 by 3, बास समझ में ही, तो इसे मैं लिख सकता हूँ कि A ratio B कितना हो गया, 5 ratio 3, इतनी बास समझ में आती है, क्या हुआ, 5 ratio 3, अब इस 20, point note करके लिख लेना, अब धीरे धीरे, ध्यान से सुनना सब कुछ, मैं आपको कहता हूँ कि A के पास 24 रुपीज है, अब ही सुनना ध्यान से, B के पास 30 रुपीज है, इन दोनों के बीच में relation क्या होगा, आप कहूंगे A upon B equals to 24 upon 30, 6 से कट कर दो, कितना हो जाएगा, 4 upon 5, बोलोंगे न, यही बोलोंगे कि नहीं बोलोंगे, तो या मैं इसे 6 से कट कर रहा हूँ न, जो common है उसे हटा दो, A ratio B equals to कितना हुआ, 4 ratio 5, अब यहां से एक बात तो मुझे समझ में आ गई, क्या समझ में ही, यह note करके लिख लेना, अगर आपको यह बात के लिए रो गई, बहुत सारे question आपके solve हो जाएंगे, प्लीज, आप लोग जरूर इस चीज को ध्यान से देंखे, प्लीज, मेरी request है अभ आप देखो, आपके पास 50 रुपे थे, 50 एक नमबर है, 30 एक नमबर है, 30 इनसे ratio बना, कितना 5, ratio 3, यहां पे भी ऐसे 24 एक नमबर था, 30 एक नमबर था, ratio बना 4, ratio 5, तो नमबर की help से ही ratios बनते हैं, लेकिन वो ऐसे ही नहीं बनेगे, वो तब बनेगे, जब जो common part होगा, उस कुछ न कुछ divide करना पड़ता है, जो common part है, उसे cut करना पड़ता है, यह point है, बहुत जजादा point, इसका उल्टा क्या होता है, अगर मेरे पास कुछ चीजे ratio में है और में उनसे numbers पे जाना चाहता हूँ, तो मुझे उल्टा करना पड़ेगा, मुझे divide नहीं करना है, मुझे क से 50 पे जाने के लिए मुझे multiply by 10 करना पड़ेगा अगर मैं इस 30 से 3 से वापस 30 पे जाना चाता हूं तो ऐसे ही नहीं जा पाऊंगा multiply by 10 करना पड़ेगा देखो आपने क्या पढ़ा बच्पन में इधर सुनो आपने ये पढ़ा बच्पन में कि अगर आपके पास A ratio भी ऐसे लिखा हुआ है 5 ratio 6 तो आप अपनी तरफ से क्या माल लेते थे 5 X और एक नंबर 6 X भाईया ratio से आप नंबर पे कब आए जब आपने किसी से multiply किया किस से multiply किया X से multiply किया और यही X आपका क्या कहलाता था आप लोग बच्पन से पढ़ते आए हैं यही X आपका common multiple कहलाता था ल सुनो ध्यान से मैंने क्या बताया कि भाईया जब मुझे ratio से number पे जाना है अगर ratio से कहां जाना है number पे तो मुझे कुछ न कुछ multiply करना पड़ेगा कुछ न कुछ क्या करना पड़ेगा multiply एक बास सुनो बहुत प्यारी बास बतारो मेरे पास दो number है A और B इन दो number का sum 20 है इन दो whole number का sum कौन से number है whole whole number होता है जैसे 0,1,2,3,4,5 2.5 whole number नहीं होता या 3.5 whole number नहीं होता अब मैं कहूं कि भाईया A ratio B अब ध्यान से देखना क्या 1 is to 2 हो सकता है बस यह बता दूँ अगर कोई 2 whole number का sum 20 है तो क्या A ratio B 1 is to 2 हो सकता है कभी नहीं हो सकता यह क्या दिया हुआ A प्लस B तो यहाँ पे अगर मैं देखू A 1 है B कितना है 2 बास समझ में आती है तो ratio में total कितना होता है 3 ratio में 3 ratio में कितना है 3 लेकिन number में कितना है 20 तो यह 20 जो है क्या 3 का multiple है अभी तो बताया कि ratio से अगर number पे जाना है तो कुछ न कुछ multiply करना पड़ेगा एक whole number से multiply करना पड़ेगा तो 3 से 20 पे जाने के लिए किसी से multiply करना पड़ेगा whole number whole number मतलब 0,1,2,3,4,5 point में नहीं होना चीए तो नहीं है न तो इस ratio में यह नहीं हो सकता अगर मैं आपसे 2 ratio 3 हो सकता है तो आपको किसा total कितना हुआ 5 अच्छा ratio में total कितना हुआ 5 मैं ratio में total क्यों देख रहा हूँ क्योंकि मुझे number में भी total दिया गया है ratio में total इसलिए देख रहा हूँ number में भी total ही दिया गया है A plus B दिया गया है तो जो अगर मैं 5 से 20 पे जाना चाता हूँ मालू multiply करके जा रहे हैं तो इस ratio में हो सकती यह बात है बैई एक बात हो इस ratio में होने का मतलब है हो सकता है A8 हो और B12 हो यह मैं सारा बताऊंगा आपको अब देखना A ratio B A plus B कितना होगा 20 और अगर यहां से A ratio B करेंगे 4 से कट करके 2 ratio 3 आएगा नहीं आएगा मज़ेदार concept है यह guarantee है मेरी आपको लग रहा होगा कि सर अभी पता नहीं क्या करा रहे हैं लेकिन एक बात बता हूँ अगर direct question आपसे पूछ लेता है न तो answer बहुत कम लोग दे पाते हैं उन्हें पता ही नहीं चलता कि इसका क्या answer होगा देखना ज़रा क्या क्या रहा है 2 whole numbers whose sum is 64 cannot be in the ratio क्या पूछा है cannot be in the ratio आपको 2 number दिये हुए है whole number A और B जिनका sum आपको दिया हुआ है 64 आपको A ratio B चार अलग-अलग option दे रहा है पहला option है 5 ratio 3 और पूछ रहा है किसमें नहीं हो सकते बार-बार question को ध्यान से पड़ो किसमें ratio में नहीं हो सकता ये पूछा है उसने ये पूछा है बता दो very good क्या बात है दे दिया ना answer छोटा सा question है इसी तरह का question आ गया ना तो बस हवा गोल हो जाती लेकिन अब आपको पता चल गया है भाईया A plus B दिया है यहाँ पे देखो A plus B कितना होता है यहाँ पे 8 यहाँ पे कितना 8 यहाँ पे कितना 7 और यहाँ पे कितना 16 अब जो A plus B है वो 8 का तो multiple है इस 8 का भी है यह सीधी बात है 64 का भी multiple है multiple मैंने बता दिया भाई जो टेबल में 64 into 4 क्या होता है 64 16 into 4 64 होता है 8 into 8 64 होता है क्या 7 into something 64 होता है नहीं तो इसी लिए यही answer है क्योंकि उसने cannot भी पूछा है तो answer third is option right किलियर हुआ ना देखा अब पता चला जो चीज बता रहा हूं क्यों important है next का बताना जारा within 5 second answer आना चाहिए if a curtain obtaining a dozen mirrors is dropped भाईया a dozen का मतलब क्या होता है a dozen हाँ good very good 12 ना मुह से यह निकला ना very good इसका मतलब ध्यान से पढ़ रहा है 12 होता है a dozen mirror का मतलब होता है 12 किलियर होती है बात उसके बाद क्या कहा रहा है कि यह गिर गए what is the following cannot be the ratio of broken mirror to unbroken mirror पहली बात तो आपको यह पता होना चाहिए कोई भाईया जो तूटे और जो नहीं तूटे तो दोनों को add कर दो होने तो total एक dozen है मतलब 12 वी होने है तो जो भी answer होगा वह 12 को divide करेगा क्योंकि 12 उसका multiple है तो 12 को divide करेगा यह कितना हुआ है हापे total बन टू पलस यह कितना हुआ हूँ है 4 यह कितना हुआ 5 और यह कितना हुआ 12 अब बताना ज़रा, 12 को 3 भी डिवाइड करता है, 4 भी डिवाइड करता है, 12 भी कों नहीं करता है, ये 5, तो इसी रेशियो में break नहीं, नहीं हो सकता, क्योंकि इसने क्या पुछा है मेरे से, cannot be, cannot be clear हो रही है बात, आया मजा, यही तो चीजे बतानी है मैंने आज आपको, मजा आ जाएगा, ध्यान से पढ़ोंगे, तो बहुत अच्छा रहेगा, तो प्लीज ध्यान से पढ़ें, like जरूर कर दें, अगर अच्छा लगा है, तो please like जरूर कर दें, प्लीज, चलिए, इस्ट्वेंट्स फिर मैं अपने concepts पे चलता हूँ, क्योंकि, concept is the king of math, यहाँ पे आ गई थे हम लोग, और इसका PDF मिल जाएगा आपको, मैं पहली बता रहा हूँ, कोई भी ज़्यादा notes words के चक्कर में नहीं पढ़ना है, PDF मिलेगा टेलीग्राम पे, और हमारी website पे जाके, जो भी YouTube की वीडियोज है, वो भी आप देख सकते हो free, YouTube पे अगर नहीं मिल रही है, तो वहाँ पे proper एक मैनर में आपको मिल जाएगा, सब कुछ free of cost, कोई पैसा चार्ज नहीं करेंगे, इस ट्वेंट यहाँ पे सुनो, अब मैं जादा बिल्कुल फिर से डारेक्ट बात बता रहा हूँ, कि भाईया ratio में चीजों को कैसे बाटा जाता है, माल लेता हूँ मैं कि यहाँ पे ध्यान से सुनना बहुत इमेंट बात है, दो बंदे A और B, इनके पास दोनों के पास 50 रुपीज है, और अगर मैं A ratio B की बात करूँ, A ratio B की बात, तो यह आपको दे रखा है 7 ratio 3, आप से जानना चाहते हैं, बताईए A के पास कितना होगा, बताईए B के पास कितना होगा, इतना simple question है, सब लोग कर लेते हैं, बच्चा भी कर लेते हैं, इस question को तरीका क्या होता है, सुनो, ratio का मतलब होता है, हिस्सेदारी बटवारा, अभी तो बताया मैंने आपको, तो बटवारे का मतलब क्या हुआ, दो भाई थे, इनके पास 50 रुपे थे, ठीक है, मतलब इनके फादर ने इने बुलाया, इने का कि भाई या, तुम्हारे में 50 रुपे बाटूंगा मैं, लेकिन किस ratio में बाटना है, 7 ratio 3 में, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि total हमेने कितने हिस्से बनाने हैं, 10 हिस्से बनाने, ध्यान से सुन लेना, कितने हिस्से बनाने हैं, 10 इस से किस के 50 के अगर उनके फादर 50 के 10 इस से बनाना चाते हैं तो मतलब 1 पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी 5 रुपीज और ये 1 पार्टी common multiple होता है पता आपको कि भाईया total तो 10 हुआ रुपीज में total 50 हुआ तो ratio से multiply करके ही number पे जाएगे तो 1 पार्ट की वैल्यू अगर 5 है तो 7 पार्ट की वैल्यू इसे भी 5 से multiply कर दो तो कितना आ जाएगा 35 और 3 पार्ट की वैल्यू इसे भी multiply by 5 कर दो तो कितना हुआ 15 मतलब A को 35 दिया B को 15 और total कितना हुआ 50 कई लोग मेरे से पूश्ट है सर्फ 5 से multiply क्यों किया क्योंकि 5 is the value of one part 5 is the value of one part अगर नहीं बात पलने पड़ी है तो इसे आप ऐसे भी कर सकते थे दूसरा मैथर समझो A के पास total 7 part है कितने में से 10 में से total 10 ही तो वे 7 plus 3 और इसमें बटना है 50 रुपया 50 तब A के पास कितना रहा है 35 B को कितना बटा 3 मिला है किस में से 10 में से into 50 ये कितना हुआ भईया 15 अब एक बास सुनो अब भी बात खतम नहीं हुई एक question दे रहा हूँ मुझे answer बता देना माल लीजे आपके पास A plus B plus C ये 3 लोग है A plus B plus C इन तीनों की A is 100 years है कितनी है 100 years और आपको दिया गया है A ratio B ratio C ये दिया गया है भईया प्लीज लाइक जरूर करें बहुत मैनत हो रही आप लोगों के लिए ये दिया हुआ है 10 ratio 8 ratio 7 तो बताईए A के पास कितना है B के पास कितना है और C के पास कितना है इन तीनों की A is बतानी है कैसे करेंगे मैं चाता हूँ आप ऐसे ही question को solve करें ऐसे fraction में ना करें तो भईया दे देखो 10 plus 8 plus 7 ratio में देखो total क्योंकि यहाँ पे आपको total दिया गया है in terms of number इसे बोलते है in terms of number ratio में देखेंगे 10 plus 8 18 plus 7 25 in terms of ratio कितना है 25 यही 25 part की value कितनी है 100 इसी 25 की value 100 है अगर 25 part की value 100 है तो 1 part की value कितनी हो जाएगी 4 बोलो yes बोलो yes अगर भईया आप ऐसे सोचो कि 25 part की value अगर 100 है तो 1 part की value कितनी हो जाएगी 100 by 25 कितनी आजाएगी 4 यह 4 ही common multiple है यह 4 ही common multiple है तो 10 part की value into 4 करो कितनी हो गई 40 into 4 करो कितनी हो गई 32 into 4 करो कितनी हो गई 28 प्यारा सा comment कर दो like कर दो साथ में ठीक है समझ में आगई बात ऐसे अब इस 20 अगर मैं आपसे question जानना चाहता हूँ और आपके exam में यह easy सा question आ जाता है तो आप कितना second लेंगे इस question के लिए please मुझे जरूर बताए rupees 10,000 divided among 3 workers 3 worker है मालीजे x, y और z यह 3 worker है और इनमें मैंने 10,000 रुपे इनसे काम करा है मैंने 10,000 रुपी बातना है और मैंने जो बाता इनमें पैसा वो किस हिसाब से बाता 2 ratio, 3 ratio, 5 मैं थोड़ा fast इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि यह easy चीजे हैं और आगे हमें tough भी करना है तो यह easy आपको समझ में आना चाहिए अगर पूछे कि पहले वरकर या दूसरे वरकर या तीसरे वरकर के पास कितना है तो आप अपने दिमांग में एक image बना लेना कि हाँ पे x plus y plus z दिया हुआ है तो ratio में भी x plus y plus z जो चीज मुझे number में पता है याद रखना वही मुझे ratio में देखना है मैं बताओंगा यह क्या बात है यह एक छोटी सी बात है लेकिन मोटी बात है कि जो मुझे number में पता है वही ratio में पता होना चाहिए वही देखना है यहाँ पे number में पता है a plus b plus c तो यहाँ पे भी a plus b plus c बोलोते हो 10 part the value of total in terms of ratio equals to 10 part and in terms of value कितना है या in terms of rupees 10,000 अब आप बताओ याद 10 part की value 10,000 मैं कह रहा हूँ तो आप one part की value 100 कहूंगे या नहीं कहूंगे बता तो अच्छा या 1000, sorry गलती हो गई है ना 1000 कहूंगे या नहीं कहूंगे हाँ, तो one part की अगर 1000 है तो two part की value 2000 होगी बोलो हाँ three part की value 3000 होगी बोलो हाँ और five part की value 5000 होगी तो यह मैंने निकालना था क्या निकालना था से दूसरे की और दूसरे की आपको पता चल गई यह रहा अंसर और क्या चीए आपको very good, अब इस्ट्वेंट जो आप बताने जा रहा हूँ यह बहुत important बात है, ratio को देखो मैंने कहाँ, cat में भी पढ़ाया है, banking में भी, ssc में लेकिन आप लोगों के लिए मैं उतना ही रखूंगा जितना आपके exam में आएगा बहुत जादा high level पे नहीं लेके जा रहा हूँ चीज़े, इसलिए direct वो बाते बता रहा हूँ जो आपके लिए जरूरी है, अगर इस्ट्वेंट से मैं यहाँ पे बात करूँ इसके calculation भी कराऊंगा, सब कुछ कराऊंगा बस ध्यान से सुनना सारी की सारी चीज़े इस्ट्वेंट अब हम सीखते हैं merger की ratio का merger कैसे होता है ratio को merge करने के 16 type है, 16 तरीके है लेकिन इस्ट्वेंट मैं 16 के 16 की बात नहीं करूँगा बस आप लोगों को कुछ important बाते यहाँ पे बताऊंगा और फिर हम लोग questions करेंगे, आप लोग देखना फिलाल हम बात करेंगे merger की merger एक example के थूँ देखेंगे merger एक example के थूँ मान लीजे आपको दिया हुआ है A ratio B equals to 4 ratio 5 आप लोग प्लीज ध्यान से देखेंगे और मान लीजे कह दीजे कि B ratio C आपको दिया हुआ है 3 ratio 2 यह दिया गया है और आपको कह दिया जाए कि find the value of A ratio B ratio C आप कहेंगे यह आसान है मैं कहूँगा आसान तभी है जब आप इसे बहुत जल्दी solve करें ठीक है अब सुनो Trans merge करने का एक सबसे अच्छा आपको point पता होना चीए कि कोई भी ratio देखो यह 2 ratio होगए है हमारे पास मतलब 2 equation होगी 3 variable मतलब ratio का ही case है बहुत सों को तो यह नहीं पता होगा कि ratio मैं बता रहो कहां कहां जा सकता हूँ मैं बताऊंगा थोड़ा बहुत जादा नहीं है देखो ratio को मर्ज तभी किया जा सकता है जब कुछ ना कुछ common दिखाई दे रहा यह point note कर लो ratio को मर्ज तभी कर सकते है जब कुछ common दिखाई दे रहा है common क्या दिख रहा है यहाँ पर B common है B इधर भी है और इधर भी है अगर common नहीं होगा तो ratio को मर्ज नहीं कर सकते दूसरा जो common है वो same भी होना चीए यह कहा जाता है जो common है वो same भी होना चीए इस point को तो note कर लो बहुत अच्छा और गहरा point आई है तो देखो जो common है वो B है B यहाँ पर कितना दिया गया है 5 यह दिया गया है 5 B यहाँ पर कितना है 3 3 यह दिया गया भीया जब एक ही बंदा यहाँ है A वही बंदा यहाँ है तो उसके पास amount भी same ही होना चीए इसलिए जो common है उसे same करते है यह पहला तरीका है दूसरा भी बताऊंगा तो common क्या है देखो यह 5 और यहाँ पर 3 तो यह same कैसे हो सकता है एक तो तरीका यह कि आप अगर चाहो तो आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो A upon B equals to 4 upon 5 यहाँ पर लिख सकते हो कि B upon C equals to 3 by 2 यह आप लिख सकते हो इसमें कोई दिक्कत नहीं है अगर आपने कोई भी 2 या 2 से ज़्यादा नंबर को same करना है 2 या 2 से ज़्यादा नंबर को same करना है तो LCM लिया जाता है तो मैंने B को same करना है यह जो B यहाँ पर दिया गया है B को same करना है यह उपर दिया हुए B तो same कब हो सकता है जब मैं यहाँ पर 3 से multiple कर दू उपर नीचे क्योंकि दोनों तरफ होता है ऐसा नहीं है कि एकी तरफ होगा नीचे नीचे हो जाएगा नहीं और यहाँ पर मैं 5 से multiply कर दू उपर नीचे अब आप सुनना भाई प्लीज, यह एक ही step, आगे नहीं बताऊंगा फिर कभी, इस तरीके से, A upon B equals to कितना है, 12 upon 15, या इसे लिख सकता हूँ, A ratio B equals to 12 ratio 15, कोई दिक्कत ही नहीं है, यहाँ पे, B upon C equals to 15 upon 10, या मैं इसे लिख सकता हूँ, कि B ratio C equals to 15 ratio 10, अब एक बात बता हूँ, B एक जैसा हो गया है, नहीं हुआ, अब तो दिख रहा होगा, तो इसी लिए मैं direct जब लिखूंगा, A ratio B ratio C, तो यह हो जाएगा मेरा 12 ratio, B 15 हो चुका है, और C कितना हो चुका है, 10, this is the right answer, किलियर होती है बात, लेकिन, यह तो हुआ, same करने वाला point, कि हाँ भया, जो common है, उ copy-paste method, मतलब जैसे यहाँ पर आपको दिया गया था, A ratio B, आपको कितना दिया गया था, 4 ratio 5 था ना, यहाँ पर मैंने, हाँ, 4 ratio 5 लिया, 4 ratio 5, और यहाँ पर मैंने लिया, B ratio C, कितना दिया हो था, 3 ratio 2, यही दिया था, और आपसे ABC जानना चारह है, क्या जानना चारह है, A ratio, B ratio C, यही जानना चाहरा है, copy-paste method क्या कहता है, copy-paste method यह कहता है, कि आप A ratio B लिख लीजे, यह बहुत इंबर्ड बात है, लिख लिया, फिर B ratio C है, तो आप लिख लीजे ऐसे, मतलब बस B के नीचे B लिख लीजे, यह copy-paste method कहता है, B के नीचे क्या लिख लीजे, B को लिख लीजे, आपने लिख लिख लिया ना, A ratio B लिखा, B ratio C, copy-paste method यह कहता है, कि मेरे पास दो blank है, यहाँ पे, एक यह blank है, copy-paste यह कहता है, कि आप यहाँ से 5 को copy करो, आगे paste कर दो, जो भी कुछ लिखा होगा, 5 है 5, 10 है 10, 8 है 8, जो कुछ है, अगर यहाँ पे 3 है, तो यहाँ पे copy करो 3 को, और यहाँ पे paste कर दो, यहाँ पे 2 होता, तो 2 को कर लेते, 3 होता, 3, 4 है, 4, 5 होता, 5, और column wise multiply कर दो, 4 into 3 कितना होता है, 12, 5 into 3 होता है, 15, और 5 into 2 होता है, 10, यह आगया answer, column wise multiply multiply करना है कई लोग add कर देते हैं गलती करते हैं नहीं करनी है आपने मुझे पता है नहीं करेंगे students copy paste method के थुरू एक और बताईए फटा फट से अगर मैं आपको कहता हूँ कि A ratio B आपको दिया गया 6 ratio मालेतों मैं 11 और आपको B ratio C आपको दिया गया मालेजे 9 ratio 10 तो बताईए A ratio B ratio C क्या होगा A ratio B ratio C क्या होगा बहुत बढ़िया बढ़िया चीजे बताऊंगा दिल खुस हो जाएगा ये मेरा वादा है बस like कर दें बताऊ क्या होगा भया copy paste method कैना सर अभी तो बताया आप अभी भूल गए अरे नहीं A ratio B 6 और 11 B ratio C 9 और 10 अब आप एक बात देखिए ये हो गया आपका answer 11 को copy करिए आगे लिख दीजे 9 को copy करिए यहाँ पे लिख दीजे ठीक है जो लिखा है और column wise multiply 6 into 9 54 होता है 11 into 9 99 होता है 11 into 10 110 होता है ये हुआ मेरा क्या A ratio B ratio C बताओ इससे simple क्या होगा आपके लिए कुछ होगा नहीं होगा चाहे कुछ भी हो जाए देखो यहाँ पे एक और example बहुत बढ़िया बात बताने वालों 2-3 point और फिर उसके बाद question करेंगे अगर मैं आपको A ratio B आपको 1 ratio 2 दे दूँ B ratio C आपको 3 ratio 4 दे देता हूँ और C ratio D आपको 5 ratio 6 दे देता हूँ और आपसे पूछता हूँ की find A ratio B ratio C यह आपसे पूछ लेता हूँ find A ratio V ratio C ratio D यह बताईए क्या होगा इसका answer क्या आप बताएंगे बताएंगे बताओं अरे आप बिल्कुल बताएंगे आप copy paste method ऐसा बता दिया किससे आप हर किसी का answer बताएंगे A ratio B 1 ratio 2 B ratio C 3 ratio 4 C ratio D 5 ratio 6 C के नीचे C, B के नीचे B यही तो लिखा है मैंने और क्या किया है बताओ इसके लावा कुछ किया? नहीं किया है ना? तो देखो अगर यह 2 है तो इसके आगे देखो यहां से यह 2 को copy करो आगे भी 2 लिख दो यहां पे भी 2 यहां से 4 copy करो इसके आगे 4 लिख दो यहां से 3 copy करो जो जो है बस आप मेरी बास समझी रहे होंगे बताओ यहां पर यहां पर क्या क्या लिखना है मैंने आप कहेंगे sir 5 कोपी करो 5 लिख दो आपने का मैंने लिख दिया अब आपको column wise multiply भी करो sir 1 into 3 into 5 कितना होता है 15 2 into 3 into 5 30 very good 2 into 8 4 into 5 40 good 2 into 4 into 6 48 very good यह रहा answer मिल गया answer बतो very good फटा फट लाइक कर दे अब एक और यह important question है यह इस तरह का question पूछ लेता है आपको थोड़ा सा disturb करने के लिए कैसे सुनो ध्यान से strengths अगर यहां पर दिखो आपको दिया हुआ है A ratio B 9 ratio 11 मालो यह दिया है B ratio C आपको दिया 22 ratio 27 इसके आगे C ratio D आपको दे देता है मालो 2 ratio 3 और आपसे पूछ लेता है find find करिए A ratio D यह आपसे पूछ लेता है बताओ क्या बताऊंगे आप A ratio D आपको तरीका बताया मैंने अभी है उस तरीके से निकाल लो भाईया एक बात बताओ अगर इस पिछले question में यहाँ पे A ratio D पूछता माल लीजिए अगर यहाँ पे A ratio D तो A कितना है हमारा 15 तो आप यहाँ पे 15 लिख दो यहाँ पे कितना है एक 48 तो आप यहाँ पे 48 लिख दो और 3 से कट कर दो 5 ratio 3 से कट करेंगे तो कितना जाएगा 16 यह answer होता है अगर ऐसा होता देखो 1st or last क्या है यहाँ पे 1st कोन है भाईया A, last कोन है D, पहले सुरूआ A से, खतम हूआ D से तो एक बात बताओ, देखो यहाँ पे point note करके बहुत बढ़िया बता रहो अगर आप से A ratio D पूछा है तो आप पता क्या कर सकते हो यह 9 ratio 11 क्या है 9 by 11 है इन 2, यह 22 ratio 27 भाया 22 by 27 ही तो है इन 2 यहाँ पे C ratio D मतलब कितना है 2 by 3 ऐसे लिख दो, क्या दिक्कत है यह 3 बार कट हुआ, यह 2 बार कट हुआ तो उपर 2 की multiply 4 और नीचे कितना हुआ 9 यह रहा answer मतलब A ratio D आपका कितना आ गया 4 ratio 9, इससे fast तरीका नहीं हो सकता, यह मेरा वादा है आपसे, किलियर हुई बात बहुत बढ़िया है इस्ट्वेंट्स, मजा आया है नहीं आया अब कहींगे दिमाग में होगा ऐसा क्यों है, एक बात बतो यहाँ पे धियान से दोखो A upon B, equals to the 9 upon 11, बहुत बढ़िया point बतारो, B upon C equals to the 22 by 27, और C upon D, कहीं बार इस तरह का question पूछता आपका time खराब करने के लिए, अगर मैं, यह मेरी एक equation है, यह दूसरी equation है, यह तीसरी, अगर तीनो equation को multiply कर दो तो क्या हो जाएगा A upon B, right hand का right से, left का left से, B upon C और C upon D, यह होगा equals to, 9 upon 11 into 22 by 27 into 2 by 3 यह हुआ, देखो B से B कट हो गया, C से C कट हो गया, बचा क्या A और D ही तो बचा की नहीं बचा, जो की 4 by 9 आ जाएगा, clear हुई बात, समझ में आता है कुछ, very good, बहुत बढ़िया यार, कजब question का answer बता दो एक गजब, यह बता दीजे मुझे फटा-फट से, आपको A ratio B दिया है, B ratio C दिया, A, B, C पूछा है, आप एक बाद बताओ, आपको A ratio B कितना दिया हुआ है, 1 ratio 2 आपको B ratio C कितना दिया हुआ है, 2 ratio 3 एक बाद बताओ, common क्या है दोनों में, B, और B और लेड़ी हाँ पे 2 दे दिया गया है, same है, अब same है, तो करने की ज़ूरती नहीं है, सीधा 1 ratio 2 ratio 3 लिख दो, यह मैंने आपको confuse करने के लिए दे दिया था, जो common है, वो same भी है, direct answer, यह बहुत अच्छा कोश्चन है, आप बताइए, A ratio B आपको दिया हुआ है, बताइए क्या दिया हुआ है, 5 ratio 7 B ratio C आपको दिया गया है, ओ सुरी 6 ratio 11 आपसे पूछा A, B, C बताइए क्या होगा, अरे 5, 7, 6, 11 7 है तो 7 copy, paste, 6 है तो 6 copy, paste, column wise multiply 30, 7 into 6, 42, 7 into 11, 77 answer, खतम हो गई बात good, next strength ये important question है, बहुत बहुत important question है calculate करते करते ठख जाएंगे और answer निकल जाएगा बात में लेकिन आपका time ले लेगा बहुत जाए strength एक बात देखो आपको A ratio B जो दिया गया है वो कितना दिया है, 1 ratio 3 मैं आप लोगों के लिए ही लिख रहा हूँ, बस दियान से देखना, B ratio C आपको दिया गया है, 5 ratio 7 देखो आप copy paste method से करोगा ना बाद में कुछ common आएगा, या तो 3 आएगा या जो भी कुछ आएगा, उसे cut करना तभी answer आएगा और यहाँ पर यह D है, A ratio B ratio C, ratio D, यह miss printing हो गई है ठीक है, 9 ratio 7 आपसे पूछा है, A ratio B ratio C ratio D पहला option आपको दिया हूँ है, मैं आप लोगों के लिए option लिख रहा हूँ, जब तक आप please इसे solve कर दे, please, 15 ratio 45 ratio 63 ratio 49 दूसरा option दिया है ध्यान से देखेंगे 5, ratio 49 ratio 45 ratio 63 तीसरा option है, यह क्यों लिख रहा हूँ, बताऊंगा 45 ratio 15 ratio 63 ratio 49 देखो, smart work और hard work में क्या फर्क है वो अभी बात करने वाला हूँ 49, 15 45, 63 यह तो था hard work आप लोगों के लिए जो मैंने लिखा अब smart work किये है आप एक बात बताईए, copy paste क्यों यूज करेंगे आपको A ratio भी कितना दिया है, 1 और 3 यहाँ पर क्या कहा यहाँ पर यह कहा, कि A के पास कम है, B के पास जादा है B के पास 3 part है, A के पास 1 है अगर मैं दूसरा देखूं, तो दूसरे में A को कितना दिया है, 5 और B को दिया है, 49, बिल्कुल सही है, जादा ही है पहले में A को दिया है, 15, दूसरे को दिया है, 45, बिल्कुल सही बात है लेकिन तीसरा option होई नहीं सकता, क्योंकि A को 45 दिया, B को 15 ऐसा है ही नहीं जबकि question में ओ लेडी कह दिया, B के पास जादा है, तो answer में भी B के पास जादा ही होना चीए इसलिए 4th option भी नहीं दूसरा, उसने ये कहा कि हर condition में A और B का ratio 1 to 3 ही होना चीए इसलिए 2nd option भी नहीं है, 2nd option में A और B को कितना कितना दिया गया, 5 और B को 49 क्या ये 1 to 3 का ratio बनाएगा, कभी नहीं बना सकता, इसलिए 1st option answer कैसे, A को कितना दिया है, 15, B को कितना दिया है, 45, जड़ा ratio चेक करना 1 ratio 3 आ रहा है कि नहीं आ रहा है आरे जब answer ही यहां से आना है जो given है तो जो option है वो question को satisfy करना चीए अगर मैं इस पहले option में C ratio D देखू ना 63 और 49 तो एक बाँ बताओ 63 और 49 अगर मैं 9 से cut करूँगा तो 9 ratio 7 बनेगा या नहीं बनेगा अगर 7 से cut करूँगा तो यही तो बनना था यहां पर ऐसी हर एक कंडिशन को satisfy कर रहा है तो the answer is first बस यहीं होना चीए जजबा यह देखे बताइए क्या answer होगा देखो if A ratio B यह last question है आज का 1 by 2 ratio 3 by 8 कभी भी इस form में नहीं होना चीए इस form में ratio नहीं होना चीए अगर ऐसा है तो आप 8 को इधर ले जाओ 2 को इधर तो कितना हुआ 8 ratio 6 ठीक है या इसे cut कर देंगे कोई दिक्कत नहीं है फिर दूसरा देखो B ratio C आपको क्या दिया हुआ है 1 by 3 ratio 5 by 9 यह cut कर दो कोई दिक्कत नहीं हाँ पर 3 और यह 3 दर चला जाएगा तो कितना आगए 3 ratio 5 अब C ratio D कितना दिया हुआ है 5 by 6 and 3 by 4 इसे कह सकते हैं 20 ratio 18 तो कि यह हाँ चला जाएगा यह हाँ चला जाएगा multiply हो जाता है यह इसे कह सकते है 10 ratio 9 जैसा मन करे वो कह दो अब एक बात बताओ आपको एक बात पता चल गए यहाँ पे A और B का ratio अगर 2 से कट करूँ तो 4 ratio 3 आएगा यह तो 4 ratio 3 होना चीए या 8 ratio 6 होना चीए 4 ratio 3 मतलब अब सुनो यहाँ पे नहीं बन सकता कभी first option में इसका 4 ratio 3 A और B की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे भी नहीं बन सकता 4 ratio 3 यहाँ पे भी देखो दूसरा A के पास ज़्यादा है B के पास कम है लेकिन पहला option कहा रहा है कि A के पास 6 है और B के पास 8 है तो यह भी answer नहीं है यही answer है चेक कर लेना जो कि देख लो आपको सब कुछ बता रहा है कि C ratio D आपका 10 और 9 होना चाहिए तो यह कह रहा है C 10 है और D 9 है सब कुछ तो है आँखों के सामने है की नहीं है तो students बहुत सारे थे अभी हम question एक question skip कर देता हूँ क्योंकि यह मैं अगली class में बताने वाला हूँ थोड़ा सा concept और अच्छे से इसका जो last question था Thank you so much everyone जुड़े रहिए जादा से जादा शेयर करिए सबस्क्राइब करिए और लाइक जरूर करिए और students जो course मैंने आप लोगों को बताया लक्से course उसके बारे में जरूर सोच ये बहुत बहुत बढ़िया course आप लोगों के लिए बनाया है और दूसरा जो सबसे अच्छी बात हम लोगों ने मुझे लगता है कि है students को ध्यान में रखते हुए वो ये है कि कोई भी institute आपको इस तरीके से चीज़े नहीं प्रवाइड करेगा कि हमने 50% चीज़े तो free दे दी non-technical पूरा free दे दिया और आप देखना एक से best teacher आपको पढ़ाएगा ये मेरा वादा है सिर्फ 50% course का आप से charge कर रहा है ठीक है और जो course वो आपको हिंदी में भी मिल ला है मतलब content English में का explanation हिंदी में यहाँ पर content भी English में explanation भी हिंदी में बहुत लोगों ने का कि sir आप please English में अलग से दें हमने का ठीक हम देंगे लेकिन non-technical आपको ऐसी मिलेगा जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ Thank you so much everyone प्यार भरा नमस्कार आप लोग खुस रहिए हमेशा मुस्कुडाते रहिए और मेहनत ऐसे करते रहिए और like, share और subscribe करते रहिए Thank you so much